हेलो स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो दो चीज़ों के लिए मैं आपको सॉरी कहना चाहूँगा। पहली बात तो कि जो मैं वीडियोज़ है इतने गैप के बाद बना रहा हूँ, एक्चुअली में मेरे एमएससी के एग्ज़ाम चल रहे थे और मैं जस्ट अभी ही फ्री हुआ हूँ। दूसरी बात कि ये जो पीडीएफ है ये थोड़ी सी ब्लर है, यानी कि धुंधली है, तो इस चीज़ को आप अवॉइड करना। ओके, तो अब अपन अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो हमारा आज का इस वीडियो में टॉपिक है Myasthenia gravis. तो myasthenia gravis जो है ये एक तरह का नर्वस सिस्टम का डिसऑर्डर होता है। अब इसका मतलब क्या होता है, तो myasthenia gravis का मतलब होता है Muscular weakness. ओके, तो अब इसकी डेफिनेशन की बात करें तो ये एक तरह की long term neuromuscular auto immune disorder है। ऑटो इम्यून का मतलब क्या होता है, जब हमारी बॉडी की इम्यूनिटी ही हमारे बॉडी पार्ट्स को नुकसान पहुंचाने लग जाए। तो myasthenia gravis क्या है, एक लंबे समय तक चलने वाली neuromuscular autoimmune disorder है, जिसमें क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जो हमारी बॉडी की वॉलेंट्री स्केलेटल मसल्स होती है उनमें weakness देखने को मिलती है। अभी क्यों देखने को मिलती है, कैसे देखने को मिलती है, ये मैं आपको आगे जब पैथोफिजियोलॉजी आएगी उसमें बताऊंगा। अभी आप इतना ध्यान रखिए कि जो myasthenia gravis है इसमें क्या होता है, इसमें वॉलेंट्री स्केलेटल मसल्स में weakness देखने को मिलती है। अब इसमें कौन-कौन सी मसल्स अफेक्ट होती है, तो इसमें मोस्टली जो आईज है, face है और जो स्वालोइंग मसल्स हैं इनमें ज़्यादा अफेक्टेड होने को होता है। ठीक है, इसके अलावा जो ब्रीथिंग मसल्स है उनमें भी जो है प्रॉब्लम देखने को, weakness देखने को मिलती है। ओके, तो जनरली एक बात हो गई myasthenia gravis के इंट्रोडक्शन या डेफिनेशन की। नेक्स्ट वन अब बात करते हैं इसकी Causes की। तो जो इसकी एग्जैक्ट कॉज है वो अननोन है, ठीक है, बट ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन है। ऑटो इम्यून का मतलब क्या है, जैसा मैंने आपको बताया, जब हमारी इम्यूनिटी ही हमारे बॉडी पार्ट्स को नुकसान पहुंचाने लग जाए। तो अब इस कंडीशन में होता क्या है, इम्यूनिटी करती क्या है, तो दो कंडीशंस डेवलप करती है ऑटो इम्यूनिटी की वजह से। पहला तो है कि जो acetylcholine है, neuromuscular junction जो होता है वहाँ पे जो acetylcholine है उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है। दूसरा, acetylcholine जो receptors है उनका डिस्ट्रक्शन होने लग जाता है, जिस वजह से ये कंडीशन डेवलप होती है। तो आप लोगों को neuromuscular junction के बारे में पता होगा कि आपने फर्स्ट ईयर एनाटॉमी में पढ़ा भी होगा। दूसरा, जो acetylcholine है इसके बारे में भी आपको पता होगा, ये एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर होता है जो नर्व इम्पल्सेस को ट्रांसफ़र करने का काम करता है। ठीक है, तो अब ये कैसे डेवलप हो रही है मैं आपको एक बार वापस से बता देता हूँ स्ट्रक्चर के थ्रू।
या डायग्राम के थ्रू। तो देखिए ये एक सिंपल सा डायग्राम है। यहाँ पे आप देखेंगे neuromuscular junction में ये जो न्यूरॉन एंड है, ठीक है, मोटार न्यूरॉन जो होता है उसका एंड है। दूसरा यहाँ पे जो है ये मसल फाइबर है इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से जो है neuromuscular junction बनता है। अब इसमें होता क्या है कि ये जो नर्व एंड है यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं acetylcholine के मॉलिक्यूल्स। दूसरी तरफ जो मसल एंड होता है इसमें ये यहाँ पे receptors ये प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो जब भी ये acetylcholine यहाँ से रिलीज़ होता है, ये रिलीज़ होने के बाद यहाँ पे आके बाइंड हो जाता है इन receptors पे, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे बाइंड होता है नर्व इम्पल्सेस ट्रांसफ़र होती है, नर्व इम्पल्सेस ट्रांसफ़र होती है तो मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन होता है, ठीक है। But in the case of myasthenia gravis क्या होता है कि इम्यूनिटी क्या करती है, इन receptors को या ये acetylcholine मॉलिक्यूल्स को डिस्ट्रॉय करने लग जाती है। तो अगर ये receptors या ये acetylcholine अगर डिस्ट्रॉय होंगे, डेफिशिएंसी होगी इनकी, तो क्या होगा, नर्व इम्पल्सेस ट्रांसफ़र नहीं होगी, मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा, जिस वजह से मस्कुलर weakness देखने को मिलेगी। अब आपका क्लियर हो गया कि क्यों ये कंडीशन अकर हो रही है और कैसे हो रही है। ओके, नेक्स्ट वन अब बात करते हैं अपन इसकी Pathophysiology की। तो Pathophysiology में वही सेम मैकेनिज्म मैं वापस से आपको बताऊंगा तो आपका कंप्लीटली क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो भी पॉजिटिव फैक्टर्स होते हैं, लाइक जो ऑटो इम्यूनिटी कंडीशन है, उस वजह से होता क्या है, एंटीबॉडीज़ बनने लग जाती है। किसके अगेंस्ट बनेगी, neuromuscular junction पे जो मस्कुलर मेम्ब्रेन है, जैसा मैंने आपको बताया ये जो receptors है neuromuscular junction पे जो receptors है मस्क ये मसल फाइबर पे, यहाँ पे क्या होती है, एक मस्कुलर मेम्ब्रेन होती है जिसको बोलते हैं सार्कोलेमा, ठीक है। जो मस्कुलर मेम्ब्रेन है उसको बोलते हैं सार्कोलेमा। इस सार्कोलेमा के अगेंस्ट क्या होता है, एंटीबॉडीज बनने लग जाती है। नेक्स्ट वन क्या होगा, अब जो ये एंटीबॉडीज बनी है ये क्या करेगी, जो सार्कोलेमा या मस्कुलर मेम्ब्रेन पे acetylcholine receptors हैं, जैसा मैंने आपको बताया ये जो receptors बने हुए हैं जहाँ पे जो है acetylcholine आके बाइंड होता है, ये receptors क्या होंगे, डिस्ट्रॉय होने लग जाएंगे एंटीबॉडीज़ की वजह से, ठीक है। नेक्स्ट वन अब क्या होगा, जैसे ये receptors जो है डिस्ट्रॉय होंगे तो जो नर्व इम्पल्सेस ट्रांसमिट होती है वो ट्रांसमिट नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी, क्योंकि रिसेप्टर डिस्ट्रॉय हो गए हैं। रिसेप्टर डिस्ट्रॉय होंगे तो acetylcholine वहाँ पे आके बाइंड नहीं हो पाएगा, बाइंड नहीं होगा तो न्यूरो नर्व इम्पल्स ट्रांसफ़र नहीं होगी। ओके, और अगर हम नर्व इम्पल्स ट्रांसफ़र नहीं होगी तो मसल कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो पाएगा, मसल कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा तो मसल्स में weakness देखने को मिलेगी, जिसको अपन क्या बोलेंगे, myasthenia gravis. I think आपको ये समझ में आ गया होगा। एक बार और वापस से मैं आपको चलो बता देता हूँ डायग्राम के थ्रू।
ये जो है नर्व एंड है और ये मसल एंड है, ठीक है, मसल फाइबर एंड। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो सार्कोलेमा है, जो मस्कुलर मेम्ब्रेन है, इसमें receptors प्रेजेंट होते हैं। इस साइड जो नर्व एंड है यहाँ पे acetylcholine प्रेजेंट रहता है। अब जो इम्यूनिटी होती है, जो एंटीबॉडीज़ बनती है, वो क्या करती है, इन receptors को या इस मस्कुलर मेम्ब्रेन को क्या कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है। अब ये जो मस्कुलर मेम्ब्रेन डिस्ट्रॉय होगी तो यहाँ जो receptors है ये डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, जिस वजह से जो भी acetylcholine नर्व सेल से आएगा वो यहाँ पे बाइंड नहीं हो पाएगा, ठीक है। अगर ये यहाँ पे बाइंड नहीं होगा तो नर्व इम्पल्सेस ट्रांसफ़र नहीं होगी, नर्व इम्पल्सेस ट्रांसफ़र नहीं होगी तो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा तो Muscular weakness होगी, जिस कंडीशन को अपन बोलेंगे myasthenia gravis. I think अब आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा myasthenia gravis में weakness कैसे होती है, इम्यूनिटी कैसे कॉज करती है। ओके, नेक्स्ट वन अब बात करते हैं अपन इसके साइन एंड Symptoms की। तो यहाँ पे आपको जो साइन एंड सिम्टम दिखेंगे ये सारे रिलेटेड दिखेंगे मसल weakness से। सबसे पहला है weakness of skeletal muscles, mainly muscles of eye, speaking, breathing. जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, आईज की muscles, facial muscles, swallowing muscles, speaking muscle जो बोलने में हेल्प करती है, ब्रीथिंग मसल्स जो ब्रीथिंग में हेल्प करती है, इन सब में क्या हो जाएगा, weakness हो जाएगी। Next one, extreme weakness during exercise. Person जितना काम करेगा, एक्टिविटी करेगा, उतना ही उसको weakness होगी। जितना वो रेस्ट करेगा उसको weakness नहीं होगी, फ़ायदा होगा। जितना वो काम करेगा, एक्सरसाइज करेगा, उसको उतनी ही ज़्यादा weakness होगी। नेक्स्ट वन सिम्टम देखने को मिलेगा Ptosis, जिसको अपन बोलते हैं ड्रूपिंग ऑफ अपर आईलिड्स। जो भी पर्सन होगा myasthenia gravis वाला, उसकी जो पलकें होंगी, ऊपर की जो पलकें होंगी वो क्या हो जाएगी, नीचे की तरफ झुक जाएगी या लटक जाएगी, जिसको बोलते हैं Ptosis. नेक्स्ट वन यहाँ पे Diplopia भी देखने को मिल सकता है, यानी double vision. Next one symptom यहाँ पे देखने को मिल सकता है Dyspnoea. Dyspnoea क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि ब्रीथिंग मसल्स में weakness हो रखी है, तो पर्सन सांस नहीं ले पाएगा या सांस लेने में उसको दिक्कत होगी। नेक्स्ट वन यहाँ पे पर्सन को Dysphagia भी हो सकता है, यानी difficulty in swallowing. Next one person के फेशियल मसल्स में भी weakness रहेगी। ओके, तो ये कुछ साइन एंड Symptoms होते हैं जो myasthenia gravis में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन अब बात करें अपन इसके Diagnosis की, तो यहाँ पे एक टेस्ट आता है Electromyography. जैसे ईसीजी होता है, ईईजी होता है, वैसे ही ईएमजी भी होता है, जिसको अपन बोलते हैं Electromyography. अब इस प्रोसीजर में या इस Diagnosis में करते क्या हैं, तो इसमें जो भी myasthenia gravis वाला पेशेंट है उसकी मसल्स की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को देखा जाता है, उससे ये पता लगाया जाता है कि मसल्स किस तरह से फंक्शन कर रही है। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे सीटी स्कैन और एमआरआई भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक और Diagnosis आता है Tensilon Test. जनरली आपने इसका नाम सुना होगा कहीं ना कहीं। अब ये जो Tensilon Test है ये myasthenia gravis को डिटेक्ट करने में किया जाता है। अब इसमें करते क्या हैं, तो इसमें जो है पर्सन को, जो भी पेशेंट है उसको आईवी के थ्रू एंड्रोफोनियम ड्रग दी जाती है। एंड्रोफोनियम ड्रग क्या होती है, ये क्या करती है, ये कोलिनस्ट्रेज एंजाइम को ब्लॉक कर देती है। कोलिनस्ट्रेज एंजाइम जो होता है ये acetylcholine को डिस्ट्रॉय करने का काम करता है, तोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो एंड्रोफोनियम ड्रग क्या करती है, इस कोलिनस्ट्रेज एंजाइम को ब्लॉक कर देती है, जिस वजह से acetylcholine का लेवल जो है ब्लड में, सॉरी ब्लड में इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो ये ड्रग जो है पेशेंट को आईवी के थ्रू दी जाती है, समझ गए। अब हम बात करते हैं इसके प्रोसीजर की कि इसमें कैसे प्रोसीजर किया जाता है। तो सबसे पहले पेशेंट को आईवी थ्रू, आईवी इंजेक्शन के थ्रू एंड्रोफोनियम ड्रग दी जाती है। उसके बाद क्या देखने को मिलता है, एक मिनट के अंदर, ठीक है, ड्रग दी, उसके एक मिनट के अंदर अगर पर्सन की मसल स्ट्रेंथ जो है वो इम्प्रूव हो रही है, ठीक है, इम्प्रूव हो रही है, तो इसका मतलब है पेशेंट को myasthenia gravis है। अगर ड्रग देने के बाद एक मिनट के अंदर कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है मसल स्ट्रेंथ में, इसका मतलब पेशेंट को myasthenia gravis नहीं है। ओके, अगर मसल स्ट्रेंथ इंप्रूव होती है एंड्रोफोनियम देने के बाद तो myasthenia gravis के लिए पॉजिटिव होता है, यानी उसको myasthenia gravis है। अगर कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं होती है, इसका मतलब उसको ये कंडीशन नहीं है, ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट वन, इसके बाद अपन बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो इसमें जो मेडिकल मैनेजमेंट आता है उसमें कौन-कौन सी ड्रग्स they सकते हैं ऐसे पेशेंट को। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो myasthenia gravis की जो कंडीशन है इसको ट्रीट या कम्प्लीटली क्योर नहीं किया जा सकता है। इसमें सिर्फ Symptoms को सप्रेस किया जा सकता है ड्रग्स देकर। तो इसमें फर्स्ट वन ड्रग आती है Anticholinesterase drug. ये ड्रग क्या करती है, कोलिन स्ट्रेस एंजाइम को ब्लॉक करती है, जिस वजह से acetylcholine का लेवल बढ़ जाता है। ओके, तो इसमें ड्रग्स आती है लाइक नियोस्टिग्माइन एंड एंड्रोफोनियम। ये ड्रग क्या करती है, कोलिन स्ट्रेस एंजाइम को ब्लॉक कर देती है, जिस वजह से ब्लड में acetylcholine का लेवल बढ़ जाता है। नेक्स्ट वन, Corticosteroid drugs भी दे सकते हैं और इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स भी दे सकते हैं। ये दोनों ड्रग क्या करती है, इम्यूनिटी को सप्रेस करने का काम करती है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स में तो प्रेडनिसोन दे सकते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट में एजिथ्रोप्रिन दे सकते हैं। ओके, तो ये ड्रग्स क्या करती है, इम्यूनिटी को सप्रेस करेगी, इम्यूनिटी सप्रेस होगी तो neuromuscular junction पे डिस्ट्रक्शन भी कम होगा। ओके, इसके अलावा पेशेंट को ऑक्सीजन थेरेपी भी देना ज़रूरी होता है। अगर ब्रीथिंग जो मसल्स है, जैसा मैंने आपको बताया ब्रीथिंग मसल्स में weakness हो जाती है, पर्सन को सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ऑक्सीजन थेरेपी देना ज़रूरी है। नेक्स्ट वन यहाँ पे NG tube feeding भी पर्सन को देनी पड़ सकती है अगर उसकी जो है मतलब जो स्वालोइंग मसल्स है वो प्रॉपरली काम नहीं कर रही है, पर्सन खुद से खाना नहीं खा पा रहा है, तो उसको NG tube feeding भी देनी पड़ेगी। ओके, तो ये तो बात हो गई मेडिकल या जनरल मैनेजमेंट की। अपन बात करते हैं इसके नर्सिंग मैनेजमेंट की। तो myasthenia gravis का जो नर्सिंग मैनेजमेंट का प्राइमरी फोकस क्या होता है, इसका प्राइमरी फोकस होता है पेशेंट के एयरवे और ब्रीथिंग को मेंटेन करके रखना, क्योंकि अगर ब्रीथिंग मसल्स प्रॉब्लमेटिक होगी, weakness रहेगी, तो पर्सन को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो प्राइमरी फोकस क्या रहेगा इसका, एयरवे और ब्रीथिंग को मेंटेन करके रखना। सेकंड वन क्या करना है, सक्शन इक्विपमेंट जो होते हैं या जो ऑक्सीजन सप्लाई होती है उसको पेशेंट के बेड साइड पे ही रखना है, क्योंकि पेशेंट को कभी भी प्रॉब्लम हो सकती है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। नेक्स्ट वन क्या करना है, पेशेंट को एडवाइस देनी है डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज के लिए और कफिंग के लिए, जिससे क्या होगा पेशेंट की जो पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशन है वो नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या करना है, पेशेंट को एडिक्वेट न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराना है, क्योंकि आपको मैंने बताया कि जो स्वालोइंग मसल्स है उनमें दिक्कत रहती है, पर्सन खुद से जो है खाना नहीं खा पाता है, तो पेशेंट हमको क्या करना है, नर्स को क्या करना है, पेशेंट का जो न्यूट्रिशन इंटेक है वो एडिक्वेट बना के रखना है। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या करना है, पेशेंट को ऐसी डाइट देनी है जिसको वो ईजीली च्यू कर सके और स्वालो कर सके। कहने का मतलब ये पेशेंट को लिक्विड डाइट और सॉफ्ट डाइट ही देनी है। नेक्स्ट वन क्या करना है, जब भी पेशेंट खाना खाए, मील्स के दौरान पेशेंट को अपराइट पोजीशन में बैठने को कहना है। अपराइट पोजीशन में अगर पेशेंट बैठेगा तो वो इजीली स्वालो कर सकता है ग्रेविटी की वजह से। ओके, नेक्स्ट वन क्या इसमें करना है, पेशेंट को एक और एडवाइस देनी है कि आपको जितना हो सके रेस्ट करना है, आराम करना है। जितना ज़्यादा आप आराम करोगे आपको मसल weakness भी उतनी ही कम होगी। ओके, तो ये बात हो गई इसके नर्सिंग मैनेजमेंट की, और ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो या कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you.